महिला अरक्षन बिल पर क्यों भड़ की कॉंग्रेस? क्यों बता डाला चुनावी जुम्ला? महिलाओं के साथ हुआ कैसा धोका? महिलाओं का सशक्ति करण भागिदारी मुझे लगा था उसमें से एक है मैं आज इस देश की एक महिला होने के नाते बोलना चाहती हूँ तो जब मोधी सरकार ने विमिन्स रेजर्वेशन बिल की महिला अरक्षन की बात की तो हम प्रफुलित हो उठे हमें लगा चलो जो काम हमने शुरू किया था जिसकी ओरिजिनल शिल्पकार यूपीए की सरकार श्रीमती सोनिया गांधी थी अब वो क्रियानवित होगा लेकिन अब पता चला कि मोधी जी की नीती और नियत दोनों में खोट है आज भी महिला अरक्षन पर किंतू परंतू अपितू से पूरा बिल भरा पड़ा है आज भी ये जुमला इसलिए दिया गया है क्योंकि अपनी आगामी हार साफ दिख रही है और मोधी जी के स्कोर कार्ड पर निलबटा सन्नाटा है तो महिलाओं को एक जुमला दे दिया गया महिला अरक्षन का लेकिन असलियत इस बिल में साफ हो गई क्योंकि ये बिल साफ तोर से कहता है कि महिला अरक्षन तभी होगा जब पहले जनगरना होगी फिर डिलिमिटेशन होगा और उसके बाद महिला अरक्षन क्रियानवित होगा मतलब दो हजार उन्तिस से पहले महिला अरक्षन संभवी नहीं है जिन लोगों को लग रहा था कि 2024 में 10 साल सत्ता चलाने के बाद मोदी जी एक काम तो अच्छा कर जाएंगे उनको भी ठग लिया मोदी जी ने आज इस देश की महिलाएं अपने आपको ठगा महसूस कर रही है क्योंकि डिलिमिटेशन, जनगरना होते होते 2029 तक ही ये संभव हो पाएगा ये जो बिल था हमारा लाया हुआ बिल राजसभा में 9 मार्च 2010 को पारित हुआ था अगर आपकी नीती और नियत साफ होती तो आप उसी बिल को लोगसभा में लाते बिना कंडिशन के उसको पास कराते और महिला अरक्षन एक रियालिटी बनता लेकिन असलियत ये है कि आपने महिला अरक्षन के नाम पर भी देश की आदिया बादी को एक जुमला थमा दिया बहुत कुछ कहने से जादा एक ही चीज़ कहना चाहती हूँ आज अगर आपकी नीती साफ है तो आपको फिर से जाकर वही काम करना चाहिए जो हमने किया था किन्तू परंतू अपितू हटाईए महिलाओं के सशक्ति करण की बात कीजिए जो दूर दर्शिता राजीव गांधी जी ने दिखाया जुसका परिणाम है कि 30 लाक से जादा निर्वाचित लोकल बॉड़ी इलेक्शन में 10 लाक से उपर महिलाएं है जो दूर दर्शिता और धृर निश्चे सोनिया जी ने और मनमोहन सिंग जी ने दिखाया था वो एक बार अगर आप दिखाते तो 2024 के चुनावों में महिलाओं की एक तिहाई भागिदारी होती लेकिन अब जो आपने किया है वो एक इवेंट था वो जुमला था आपको नए सदन में जाना था एक बड़ा इवेंट करना था और बड़े इवेंट को करने के बाद निकला क्या खोदा पहार और निकली चुहिया खोदा पहार और पता चला 2024 में नहीं ये तो 2029 में शायद संबभ हो पाएगा अगर आप चाहते तो आप जनगरना 2020 से 2023 के बीच में करा सकते थे सब कुछ हुआ लेकिन जनगरना नहीं हुई फिर भी आपने जनगरना को और डिलिमिटेशन को एक क्राइटीरिया बनाया तो देश की महिलाएं आप से आज सवाल पूछ रहेंगे कि अपने जुमलों का शिकार आपने इस देश की आधी अबादी को भी बना दिया